सुबह दस बजे से लेकर ग्यारह बजे के बीच में उपस्थित हूं आप सबके सामने। आज जिनकी kundli लेकर के आया हूं, इनका नाम राधेय, माधवी, कुछ भी रख लीजिए, आपको जो अच्छा लग जाए एक अपने से नाम, और इनको जातिका मान करके इनकी kundli का विशद विश्लेषण करते हैं। शुरू करते हैं आज का कार्यक्रम। कहीं नहीं जाना है, बिल्कुल बन के रहिएगा। ये कार्यक्रम आपको नया मिल रहा है, ये मैं अभी गुरुवार को बना रहा हूं। ये कार्यक्रम आपको शुक्रवार को नहीं शनिवार को मिलेगा। और इधर मैं हरिद्वार गया था अपने इलाज के लिए रामदेव जी बाबा के आश्रम में। पर आप लोगों को एक बड़ी अच्छी बात बताऊं, भगवान उनकी बुद्धि ऐसे ही कायम रखें, बहुत सुंदर बनाया है। आप लोगों को भी अगर कोई बीमारी हो तो जरूर ही एक बार वहां जाइए। और मैं समझता हूं कि बहुत अच्छी व्यवस्था है, विधि का पालन किया जाता है, संपूर्णतया आयुर्वेद से इलाज किया जाता है और ठीक होकर के वापस भी आया जाता है। हाँ, मुझे बड़ा आराम मिला और अच्छा भी लगा, घूमा भी, आ, मनसा मंदिर गया, मनसा माता के दर्शन भी किए और और क्या किया, हर की पौड़ी में गया, स्नान भी किया और भी बहुत सारी चीजें। पर मैंने वहां एक चीज बहुत अच्छी देखी, वहां के लोग बड़े सीधे हैं, बड़े सरल हैं और बहुत ही ज्यादा जो एक होता है जैसे स्वभावगत लड़ाके नहीं। हमारे यूपी और बिहार में हम लोग थोड़े कभी कभी किसी को ठग लेते हैं, किसी को दुख दे देते हैं, किसी को कष्ट दे देते हैं, किसी को जाने अनजाने उससे मजाक कर लेते हैं तो उसे बुरा लग जाता है या ऐसा। पर वहां करीब दस दिन से मैं था, मुझे बहुत अच्छा लगा और सच में वो जगह बहुत ही शांति प्रदान करने वाली है। थोड़ी महंगी है पर वस्तुतः वहां पे कृषि वगैरह की स्थिति कमजोर है, तो शायद उन लोगों के जीवन का प्रभाव उसी से चलता हो, इस वजह से। बाकी आप लोगों को अगर कोई भी स्वास्थ्य से संबंधित अगर लाभ लेना चाहते हैं किसी भी बीमारी में, आपको निश्चित रूप से पतंजलि योग विद्यालय में अवश्य जाना चाहिए। और वहां पे बहुत सारी बीमारियों का बहुत ही सस्ती कीमत पे और बहुत ही सुलभता से बिना किसी तामझाम के इलाज बाबा रामदेव जी के यहां होता है। संपूर्णतया जानकारी आपको इंटरनेट पे भी मिल जाएगी। आप आसानी से पर्ची कटाते हैं, लाइन में लगते हैं और बहुत भीड़ भी नहीं है, बहुत व्यवस्था भी अच्छी है। भोजन की व्यवस्था, रहने की व्यवस्था इतनी बढ़िया है कि आप किसी बड़े ऊंचे हॉस्पिटल में उसकी आ, कल्पना भी नहीं कर सकते। भगवान ने उनको बड़ा अच्छा प्रभाव दिया है और हमारे पास बाबा रामदेव जैसे अभी ऐसे विभूति हैं जिनसे बहुत सारी बीमारियों का इलाज वहां से संभव है। मैं आप लोगों को भी यही कहूंगा, अगर कोई भी बीमारी हो, कोई भी बीमारी, आप भगवान ना करे किसी को कोई बीमारी हो, पर अगर आपको कोई स्वास्थ्य से संबंधित समस्या है तो वहां एक बार अवश्य जाइए। बहुत सस्ती कीमत पे और बहुत अच्छाई से वहां पे इलाज होता है। शुरू करते हैं, पर सबसे पहले बता दूं manusmriti की बात। भगवान मनु ने स्मृति ग्रंथ manusmriti में बात लिखी है, जैसे मैंने आप लोगों को पहले भी बताया है, ब्राह्मणों के विहित कर्म, क्षत्रिय, वैश्य तक बताया है। अब बात शूद्र वर्ण को लेकर के आती है। आप वस्तुतः जिसको शूद्र समझते हैं वो शूद्र नहीं है, और जिसको आप ब्राह्मण समझते हैं वो ब्राह्मण भी नहीं है। सबकी परिभाषाएं अगर आप फिट बैठा करके देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि बहुत कम ऐसे हैं जो ब्राह्मण बचे हैं, बहुत कम ऐसे हैं जो क्षत्रिय बचे हैं, बहुत कम ऐसे हैं जो वैश्य बचे हैं, और बहुत कम ऐसे बचे हैं जो शूद्र बचे हैं। वस्तुतः सेवा परायणता का जो भाव शूद्रों के लिए परिभाषित किया गया है, ठीक उसी तरीके से ब्राह्मणों के लिए भी परिभाषित किया गया है। बस अंतर इतना है, ब्राह्मणों को शास्त्र की सेवा करनी है, धर्म की सेवा सभी वर्णों को करना है। धर्म की सेवा का अर्थ क्या है? धर्म को धारण करना, जैसे यज्ञोपवीत, जैसे मस्तक पे चुटिया है ना, और जैसे जिस भी तरीके से हो सके धर्म का पालन करना, सदाचरण से युक्त जीवन जीना। और क्या बात है, सेवा परायणता का भाव ब्राह्मणों में ग्रंथ की सेवा और अनुशासन की सेवा, क्षत्रिय में शास्त्र की नहीं शस्त्र की सेवा, शास्त्र के साथ किस वो निपुण होगा, शास्त्र और विद्या से युक्त होकर के शस्त्र विद्या तक उसकी यात्रा होगी। वैश्य कृषि, गोरक्षा और वाणिज्य की सेवा करेगा, सेवा करेगा। तो ब्राह्मण ने किसकी सेवा की? धर्मशास्त्रों की। क्षत्रिय ने किसकी सेवा की? शास्त्रों की और शस्त्रों की। वैश्य किसकी सेवा करे? इन दोनों वर्णों के साथ कृषि, गोरक्षा और वाणिज्य की सेवा करे और उत्पादक चीजों का उत्पादन करके पोषित करे, सबको अन्न प्रदान करे, अन्नदाता बने। और उसके बाद शूद्र इन सब की सेवा करता रहे, मतलब वो कृषि में भी जाएगा, वाणिज्य में भी जाएगा और ब्राह्मण की सेवा भी करेगा, क्षत्रिय की सेवा भी करेगा, संपूर्ण लोगों के सेवा का भाव रखेगा।
अब आपने इसको अलग अलग मतों में विखंडित कर दिया है, इस वजह से सेवा का अर्थ बदल गया और उसकी परिपाटी बदल दी गई। आइए मैं आपको अब इनकी kundli के पञ्चांग पे लेके आता हूं। मैंने बात कही है जो पतंजलि योगपीठ वाली, उसे अवश्य ही ध्यान में रखिएगा। इनकी kundli में इनका जन्म विभव संवत्सर में हुआ है, आश्विन माह में इनका जन्म हुआ है, दक्षिणायन। इस वजह से व्यक्ति को अपने आत्मबल पे जरूर ही भरोसा करना होगा, उसे और बढ़ाने की प्रक्रिया बढ़ानी होगी। सूर्य और बुध के कारण पति बहुत ही ज्यादा कर्मठ होते हैं, पर कई बार चतुर्थ भाव में चंद्रमा और राहु के ग्रहण के कारण इसे कमजोरीपन से युक्त होकर के देखा जाता है। व्यक्ति का मन अशांत नहीं है। दक्षिणायन में सूर्य होने के कारण व्यक्ति पराक्रमी तो होगा, क्योंकि तीसरे भाव में सूर्य और बुध और भद्र योग का लगना तीसरे भाव में, यह योग यहां लगता है, पर जहां कहीं भी बुध अपनी राशि के होंगे उसे अच्छाई प्रदान करेंगे। इनका जन्म शुक्ल पक्ष के द्वितीय तिथि को हुआ है, इस वजह से व्यक्ति प्राइवेट सेक्टर से धन कमाते हुए देखा जाता है। और द्वितीय तिथि के जन्मे होने से चंद्रमा papak होंगे शुक्ल पक्ष के, इस वजह से व्यक्ति के पास धन के अनियंत्रित होकर के आने की गति भी बनी रहेगी। शुक्ल पक्ष में जन्मे होने से व्यक्ति वाणी का बड़ा ही प्रभावकारी है, बुद्धिमान है, ज्ञानी है, समझदार होने के साथ साथ बड़ा ही कोमल स्वभाव का होता है। वस्तुतः वो थोड़ा डिप्लोमेट भी होता है, पर उसकी ये rajniti बहुत ज्यादा बार चल नहीं पाती है। इस वजह से भी कई बार उसके काम रुकते हुए नजर आते हैं। ये काम आसान होगा पर कई बार नहीं होता, क्योंकि शत्रु के घर में सम संख्या की राशि का बनना या सम संख्या की राशि का लग्न में बनना बहुत अच्छा नहीं होता। और लग्न में शनि शत्रुग्रही होकर के इस kundli का अष्टम और सप्तम का अधिपति लग्न में, इन्होंने कहा है मेरे काम में अनावश्यक विलंब होता है, वो शनि के कारण होता है। और वो आठ डिग्री के बैठे हैं, गुरु की दृष्टि उच्च की पड़ रही है, लग्न के अधिपति चंद्रमा चतुर्थ में है पर नीचा विलासी, लेकिन यहां चंद्रमा ठीक होंगे। राहु केतु के संपर्क में है, ग्रहण दोष नहीं है, पर हां उसका प्रभाव अवश्य ही लगे रहेगा। सोमवार के जन्मे होने से व्यक्ति शांतिप्रद है, झगड़ालू नहीं है। अष्टम भाव का अधिपति लग्न में, बारहवें मंगल जो दशम के अधिपति हैं, आपको बाहर जाना चाहिए। विदेश गमन का योग आपकी kundli में लगा है। और कई बार व्यक्ति का damptya थोड़ा बहुत कंफ्यूजन से युक्त होकर के बीतता है, घर पे रहने का मन नहीं करता, विदेश यात्रा करने का बड़ा मन होता है, बाहर जाने का खूब सारा अवसर भी मिलता है और व्यक्ति के लोग, घर परिवार के लोग बाहर भी रहते हुए देखे जाते हैं। आपका जन्म स्वाति नक्षत्र में हुआ है, इस वजह से व्यक्ति चीरकाल तक जीने वाला, aayu संपूर्ण भोगने वाला और अपने ही पद चिन्हों पर चलने वाला, वो किसी का अनुकरण नहीं करेगा। लोग उसके अनुकरण से उसको जानते हैं, मतलब वो समाज का पथ प्रदर्शक हो सकता है। और ज्ञानी होने के साथ साथ चैतन्य होता है, शुद्ध मनस्वी और शांत। और एक बहुत अद्भुत बात यह होती है कि जो वो समाज को कह देता है लोग उसकी बात मान जाते हैं। विषकुंभ योग, कौलवकरण, शूद्रवर्ण और देवगण के होने के कारण damptya में खटास भी देखने को मिलेगा। कई बार आपके जीवन के बहुत सारे paksh पति के बिना ही निभाने पड़ते हैं और बहुत सारा वक्त पति के आ, से दूरी के साथ निभाना पड़ता है। इस वजह से कई बार आप पे बेवजह के लांछन भी लगाए जाएंगे और बेवजह के प्रभावों से आपको प्रभावित भी किया जाएगा, जहां आप खुद को आ, परेशान भी महसूस करेंगे। ये कर्क लग्न की kundli है। इन्होंने पूछा है aayu कम है क्या? ऐसा नहीं है। इन्होंने ये सवाल पूछा था कि कर्क लग्न के लोगों की aayu कम होती है क्या? ऐसा नहीं है। लग्न में अष्टम का अधिपति और लग्न में जब शनि बैठ जाएं, लग्न को जब शनि देख रहे हों, लग्नेश पर जब शनि की दृष्टि पड़ जाए तो aayu से संबंधित सवाल होते ही नहीं है और aayu परेशान नहीं करने वाली होती। वैसे ये चर प्रकृति का लग्न बना है, व्यक्ति चलायमान है और स्थिर है, निर्णय लेने में स्वच्छंद है, बुद्धिमान है, बुद्धिशाली है और बड़ा ही पारलौकिक सुखों का भोक्ता भी होता है। इस kundli में कर्क लग्न की kundli बारह डिग्री के लग्नेश मजबूत, लग्न में शनि और लग्न दो डिग्री का पुनर्वसु नक्षत्र के अधिपति गुरु ने देखा है। इस वजह से व्यक्ति के जीवन में धार्मिकता, व्यक्ति के जीवन में समरसता, व्यक्ति के जीवन में भाग्य का सुख, व्यक्ति के जीवन में चैतन्यता का प्रभाव और व्यक्ति के जीवन में धर्म का जो एक अवसर होता है या फिर उसे कह सकते हैं कि धर्म का जो प्रभाव है उसके ऊपर देखा जाता है। ये kundli dhan के मामले में कभी भी परेशान नहीं होगी। हाँ, लेकिन प्राइवेट सेक्टर से और कई बार मेहनत करने के बाद व्यक्ति को dhan यथास्थिति मिलती रहती है। वैसे dhan भाव के अधिपति का पराक्रम भाव में पराक्रमेश के साथ बैठना कई बार व्यक्ति को बहुत ज्यादा मेहनत करने के लिए बताती है और व्यक्ति को मेहनत के बाद ही dhan प्राप्त होते देखा जाता है। गुरु और सूर्य अगर एक दूसरे को नहीं देखते, गुरु और बुध एक दूसरे को नहीं देखते, गुरु ने अगर शनि को नहीं देखा होता तो ये kundli कमजोर साबित हो जाती, पर ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। गुरु की दृष्टि लग्न पे, गुरु की दृष्टि सूर्य और बुध पे, धनेश और पराक्रमेश पे। इस वजह से व्यक्ति का कम्युनिकेशन, इस वजह से व्यक्ति का सद्भाग्य, इस वजह से व्यक्ति का dhan और इस वजह से व्यक्ति की गंभीरता आजीवन बनी रहेगी। हाँ, और ऊपर से लग्न के अधिपति का जन्म kundli में चतुर्थ में आना, ये अपने आप में ही एक योग और राजयोगों की भांति परिणाम करने वाला। गुरु से चंद्रमा सकट में, चंद्रमा से ठीक पीछे बुध और सूर्य के ठीक आगे चंद्रमा, ये कुछ कमजोर paksh भी बनेंगे, जिसके कारण व्यक्ति को कई बार आर्थिक विपन्नता का भाव दिखेगा, व्यय की स्थिति बढ़ी रहेगी, परिवार से दूरी बनती है और कई बार मन मस्तिष्क में रुका हुआ काम बार बार आपका ध्यान आकृष्ट करता है अपनी तरफ कि मेरा ये काम रुका है, मेरा ये काम रुका है, मेरा ये काम रुका है। आप जब इनकी kundli को और भी नजदीक से समझेंगे तो ध्यान से समझिएगा, नक्षत्र के अधिपति गुरु ने नक्षत्र को देखा और शनि अपने नक्षत्र में, लग्न के बारहवें भाव में मंगल का जाना, गुरु से केंद्र में होना, गुरु का शनि को देखना और दशम स्थान में केतु का होना इनके कर्म क्षेत्र को प्रभावित करेगा। समझिएगा, बारहवें भाव के अधिपति का स्वग्रही होना, इस kundli के लिए बुध अच्छे नहीं होते पर फिर भी अच्छे परिणाम देंगे क्योंकि गुरु से दृष्ट हैं। इनका व्यय असंतुलन में नहीं जाएगा और ये अपने मेहनत को बार बार करने के लिए मजबूर होंगी। इनका काम रुकेगा। मंगल बारह में तो मेहनत ज्यादा लेगा, लग्न में शनि, इस वजह से विलंब होगा और लग्न पे गुरु का प्रभाव, इस वजह से काम होगा जरूर। पंचम भाव के अधिपति का बारहवें जाना, एजुकेशन और पति और पिता का प्रेम कमजोर, साथ ही साथ पुत्र से दूरी, ये तीनों ही जीवन में देखने को मिलेंगे। यश, कीर्ति, मान सम्मान, पद प्रतिष्ठा वगैरह थोड़ा कम है, पर वैसे आपका नेचर इतना बढ़िया रहेगा कि आप सबको अपनी तरफ खींच ही लेंगे। और इससे भी अच्छी बात होगी कि आपकी kundli में सूर्य और बुध पे गुरु का प्रभाव और लग्न के अधिपति जो जन्म kundli में बैठे हैं वो चतुर्थ भाव में स्वाति नक्षत्र में राहु के संग बैठे हैं। अगर ये स्वाति के नहीं होते तो आपके अंदर जो बहुत सारा अनूठापन है वो नहीं होता। चंद्रमा जब स्वाति के होते हैं तो व्यक्ति को विलक्षण बनाते हैं और उसके बहुत सारे गुण, ध्यान से समझिए, मेरी तरफ देखिए, उसके बहुत सारे गुण उस जातक के अंदर ऐसे हो जाते हैं जो सामान्यतया प्रत्येक व्यक्ति के अंदर नहीं देखा जाता। हम्म वो <coughs> प्रायः ऐसा हो जाता है कि वो अपने आप को दस नहीं, पचास नहीं, सौ नहीं, हजार लोगों में से एक अपने आप को अलग बना लेता है। उसके जीवन में ऐसी घटनाएं, उसके जीवन में ऐसे प्रभाव और उसके जीवन में उसका स्वभाव ऐसा होता है जो सबका ही ध्यान अपनी तरफ अनायास खींच लेता है। स्वाति है ना, इसलिए यहां राहु विशाखा के और कलह देंगे, पर वैसे तुला राशि में बैठे जिसका अधिपति धन भाव में बैठा है, नीचा भेलासी है, इस वजह से माता और घर का सुख थोड़ा कमजोर होगा और इस वजह से व्यक्ति का मेंटल पीस भी डिसएग्री में होता है, डिसएग्री होता है। राहु की दृष्टि बहुत अच्छी पड़ेगी जिससे आपको सोचने के लिए और विचार करने के लिए मजबूर करे। और एक बात बता दूं तो अभी आपकी kundli में बहुत अच्छी दशा तो नहीं चल रही है, पर हां मैं इस दशा से आपको लाभ के क्षेत्र में ही देखूंगा क्योंकि नवांश kundli में भी वो बुध धन भाव में बैठे हैं और मैं समझता हूं कि ये वर्गोत्तम लग्न की kundli बनेगी। दो डिग्री का लग्न है और नवांश kundli में जो स्थिति बन रही है वहां पे शनि प्रभाव से युक्त हो रहे हैं, गुरु वर्गोत्तम हो रहे हैं, चंद्रमा अच्छे हो रहे हैं, शुक्र के संग प्रभाव में राहु जा रहे हैं, पर वो शाम के कार्यक्रम में बताऊंगा। पर वैसे इस kundli का damptya इस भाव को देख रहा है, इस भाव के अधिपति पे गुरु की दृष्टि है, अष्टम भाव के अधिपति पे गुरु की दृष्टि है, जिससे व्यक्ति के अंदर धर्म, संस्कार और सुविधा के साथ साथ व्यक्ति का आध्यात्मिक चिंतन बना रहता है और वो बहुत ज्यादा कारोबारी नेचर का होता है। उसके पास बहुत ही ज्यादा लाभ के योग बनते हैं। लाभ भाव के अधिपति का धन में जाना और गुरु का प्रभाव लग्न पे, लाभ भाव के अधिपति का अष्टम को देखना, कई बार व्यक्ति का धन इकट्ठा होने से चूकता है और उसके पास बाहर से धन आने के योग बनते हैं। अनिर्णय लेने की, निर्णय में अनिर्णय की स्थिति में जाने की, जहां व्यक्ति कई बार अपने आप को इस बात से परेशान कर लेता है कि मैं जल्दी निर्णय क्यों नहीं ले पाती हूं, ऐसा मुझ में क्या है जिसके कारण। तो ऐसी स्थिति में आपको मैं बता दूं, आपकी kundli में ऐसा इसलिए भी होता है क्योंकि चंद्रमा राहु के संग है और कई बार आपको यह बात भी लगेगा कि लोग आपको कहेंगे कि आप अपने मन के हैं, अपने जिद पे अड़े रहते हैं, वो गुरु और चंद्रमा के सकट या योग के कारण और शुक्र और गुरु के कारण, ये दोनों एक दूसरे को सामने से देख लेते तो थोड़ा अच्छा होता। पर वैसे इस kundli का चतुर्थेश द्वितीय में ठीक होता है, यह महाधनी योग होता है। लाभ भाव के अधिपति का धन में जाना महाधनी योग, बुध की दशा, शुक्र की दशा, गुरु की दशा, चंद्रमा की दशा, साथ ही साथ सूर्य और बुध की दशा इस kundli में अच्छी जाएगी। तो बचा कौन? शनि थोड़े कमजोर, राहु थोड़े कमजोर और केतु आपके करियर को बिल्डअप करने में वो सहयोग नहीं दे रहे हैं। इस वजह से अपने घर में शिवलिंग रख करके शिव जी की पूजा करिए। नर्मदेश्वर शिवलिंग अगर हो सके उनकी आराधना कराइए, खुद से दूध, दही, जल, घी, शहद आदि से स्नान कराइए। भोजन घर का बिल्कुल शुद्ध बने, प्याज लहसुन वगैरह न बने, जितना ज्यादा हो सके अपने आप को। यह kundli मार्मिक है और यह kundli बुद्धिजीवी है, यह kundli भगवान राम की kundli है। भगवान राम के गुणों का सद्विकास अपने अंदर करिए, किसी ज्योतिषी की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। मैं आपको एक बात बता दूं, मैंने आज तक जितनी कुंडलियां देखी हैं उसमें लगभग हर बार यही कोशिश करी है या की है कि लोगों को दोबारा कहीं ना जाना पड़े। और क्यों जाना? आपके पास भटकाव तब होता है जब आप विमुख हो जाते हैं और वो काम नहीं करते जो शास्त्र से युक्त हो और शास्त्र के विरुद्ध जो होता है वो आप कर बैठते हैं। कई बार आपको उसका भान नहीं होता और कई बार आप उसको जानते नहीं हैं। तो ये जान लेना सबसे बड़ी बात होती है। आपकी kundli कर्क लग्न की है, ये kundli बहुत विलक्षण हो सकती है, पर यहां ग्रहण है, इस वजह से गड़बड़ी है। सूर्य चित्रण हस्त नक्षत्र में और चंद्रमा ठीक है, चंद्रमा राहु के संग ये भी ठीक है, मंगल अपने नक्षत्र में, बुध मंगल के नक्षत्र में मंगल से दृष्ट हैं, ये ठीक होगा और ये क्रिएटिव व्यक्ति को बना देते हैं और व्यक्ति का कम्युनिकेशन बहुत अच्छा होता है, उसका नेचर बहुत अच्छा होता है, उसका भाग्य बहुत अच्छा होता है, उसकी तार्किकता, ओजस्विता, लिखने की क्षमता, ड्राइविंग स्किल बहुत अच्छी होती है, विलक्षणता, ये सब बहुत अच्छा है। उसके बाद गुरु आपकी kundli में ठीक है। अगर गुरु ने बुध को नहीं देखा होता और गुरु ने सूर्य को नहीं देखा होता तो आप बिगड़ैल और कमजोर मानसिकता की हो जाती। पर यहां गुरु बुध के नक्षत्र में बैठे हैं रेवती के, इस वजह से आपके अंदर ठाकुर जी का वास, ठाकुर जी को समझना, भगवान की बात, ग्रंथों का अध्ययन, लग्न पे बैठ करके लग्न को उच्चस्थ बनाना, पंचम के ऊपर देखने से और पंचम भाव के अधिपति से केंद्र में होना, मंगल से केंद्र में गुरु का होना, पंचम का बल बढ़ाएगा, इसे सब कुछ अच्छा कहेंगे। नवी दृष्टि जन्म kundli में, नवी दृष्टि यहां, पांचवी यहां, सातवीं यहां पे बहुत अच्छी बनेगी। शनि की दृष्टि बुध पे और सूर्य पे आपको कई बार कमजोर भी बना सकती है। माथे का दर्द, रक्त से संबंधित समस्याएं, पेट से संबंधित समस्याएं, ऑपरेशन के योग, धन हानि के संकेत। शुक्र में मंगल लाभ भी देंगे और नुकसान भी होता है। कभी कभी व्यक्ति बहुत ज्यादा ऊंचाई पे जाता है और कभी बिल्कुल ही नीचे आ जाता है। यह जीवन का एक अंग होगा। अगर ऐसी दशा में है तो निश्चिंत होकर के समझ लीजिए कि यह kundli का प्रभाव है और ग्रह अपना खेल खेल रहे हैं। बाकी की चीजें मैं आज शाम के कार्यक्रम में बताऊंगा। थोड़ी विलंब से मैं बैठा हूं कार्यक्रम बनाने, इस वजह से इसे थोड़ा वक्त कम दे रहा हूं, पर शाम के कार्यक्रम को और भी विस्तार दे दूंगा। तब तक के लिए बहुत बहुत नमस्कार।